ఆ ఇంటికి ఇవ్వడాడు.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके चैनल एवी box office में एक बार फिर से। आज के दिन हम बात करेंगे फिल्म Prem Geet 3 के 14 दिनों के box office collection के बारे में और दोस्तों आपको बताएंगे फिल्म Godfather मूवी के first day box office collection के बारे में और दोस्तों आपको बताएंगे फिल्म घोस्ट मूवी के भी first day box office collection के बारे में। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर आप Prem Geet 3, मेगा स्टार Chiranjeevi और दोस्तों मेगा स्टार nagarjun के काफ़ी बड़े फैन हैं और जानना चाहते हैं इनके मूवीज़ के day wise box office collection और पब्लिक रिव्यू, तो आपके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करना ना भूलिएगा। चलिए दोस्तों हम बढ़ते हैं हमारी पहली फिल्म Godfather की तरफ। तो दोस्तों यह मूवी एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसके अंदर आपको पॉलिटिक्स लेवल का काफ़ी बड़ा उत्साह देखने के लिए मिलेगा। आपको बता दें कि मूवी के अंदर आप मूवी के अंदर आपको mega star Chiranjeevi sir, Salman Khan, Nayanthara, Puri Jagannadh और सत्यदेव जैसे बेहतरीन एक्टर काम करते हुए नजर आते हैं। मूवी का बजट केवल 100 करोड़ रुपए है और मूवी को हम सभी के बीच में 2 घंटे 32 मिनट के रन टाइम के साथ में बनाया गया है। अगर हम बात करें कि Godfather मूवी का बज़ और क्रेज कैसा बना हुआ है, तो आप सभी को पता है कि फिल्म को तेलुगु और हिंदी भाषा में रिलीज करा जा रहा है, जहां पर दोस्तों मूवी को हम सभी की तरफ से काफ़ी अच्छा सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है। फिल्म के सभी सॉन्ग सुपर डुपर हिट रहे और दोस्तों मूवी का भी काफ़ी बेसब्री से इंतजार करा जा रहा था। दोस्तों Godfather अपने पहले दिन की ओपनिंग लेते हुए नजर आ रही है 18 से 20 करोड़ रुपए की। और दोस्तों अगर इस फिल्म के रिव्यू और दोस्तों ऑडियंस रिएक्शन अच्छे निकल के आए तो मुझको लगता है कहीं ना कहीं यह फिल्म 20 से 22 करोड़ रुपए तक का आंकड़ा पार कर सकती है। आप इस मूवी को देखने जाएंगे या नहीं, कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी के साथ अगर हम बात करें फिल्म Prem Geet 3 की, तो दोस्तों यह मूवी एक action thriller love story movie है जिसके अंदर आपको काफ़ी बेहतरीन लेवल का एक्शन, बैकग्राउंड म्यूजिक और दोस्तों काफ़ी शानदार स्टोरी नज़र आती है। फिल्म को डायरेक्ट करा है संतोष सेन जी ने और दोस्तों मूवी का बजट केवल 5 करोड़ रुपए बताया जा रहा है, जबकि दोस्तों मूवी के अंदर आपको काफ़ी बड़े लेवल का एक्शन सीन्स देखने के लिए मिलते हैं। फिल्म ने अपने पहले दिन की ओपनिंग ली थी 1 करोड़ 12 लाख रुपए की। फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर लगे हुए को आज 14वां दिन स्टार्ट हो चुका है और दोस्तों यह मूवी आज का कलेक्शन 65 लाख रुपए बता रही है, जिसके चलते इस फिल्म का 14 दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन 15 करोड़ 75 लाख रुपए हो चुका है। फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन 18 करोड़ 75 लाख रुपए हो चुका है और फिल्म का ओवरसीज का कलेक्शन 5 करोड़ 10 लाख रुपए है, जिसका वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन 23 करोड़ 75 लाख रुपए हो चुका है। तो दोस्तों अगर आपने फिल्म prem geet को देख ली तो आपको मूवी कैसी लगी, क्योंकि दोस्तों यह film all time mega blockbuster साबित हो चुकी है। अब दोस्तों आपके ओपिनियन क्या है, आपको ये फिल्म कैसी लगी कमेंट जरूर करिएगा। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करें हमारी तीसरी फिल्म घोस्ट मूवी की, तो दोस्तों इस फिल्म के अंदर आपको मेगा स्टार nagarjun अक्किनेनी काम करते हुए नजर आते हैं। वहीं पर दोस्तों उनका साथ देती है सोनल चौहान जी। आपको बता दें कि यह मूवी एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा एक्शन देखने के लिए मिलता है। फिल्म की स्टोरी भी काफ़ी ज़्यादा यूनिक है और दोस्तों फिल्म के अंदर आपको काफ़ी सारा सस्पेंस देखने के लिए मिलेगा। इस फिल्म को केवल तेलुगु भाषा में ही रिलीज करा गया है। फिल्म को डायरेक्ट करा है परवीन सुतार ने। फिल्म को डायरेक्ट करा है परवीन सतारू ने और फिल्म को प्रोड्यूस करा है सुनील नागर ने। अगर हम बात करें फिल्म के बजट की तो फिल्म का बजट केवल 30 करोड़ रुपए है और इस मूवी को काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स देखने के लिए मिल रहा है ऑडियंस की तरफ से। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करें कि यह फिल्म अपने पहले दिन कितने करोड़ रुपए कमा सकती है तो जिस तरीके से फिल्म का बज़ और क्रेज देखने के लिए मिल रहा है, यह फिल्म अपने पहले दिन की ओपनिंग ले सकती है 15 से 16 करोड़ रुपए की। और अगर मूवी के पब्लिक रिव्यू और ऑडियंस रिएक्शन काफ़ी अच्छे निकल के आए तो मुझको लगता है कहीं ना कहीं यह फिल्म अभी 20 करोड़ का आंकड़ा तो पार कर ही देगी, क्योंकि फिल्म का रन टाइम 2 घंटे 18 मिनट का है और मूवी के अंदर कुछ भी फालतू चीज़ें नहीं डाली गई हैं। अब दोस्तों आप इन तीनों में से कौन सी फिल्मों को देखने जा रहे हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा और आपके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। ध्यान रखिएगा अपना और अपने माता पिता का।